हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर सुब्रत कुमार बारिक आपका स्वागत करता हूँ लर्नर आईएएस में। दोस्तों, ये ऐसा लिखा है ना, how and where to prepare. ये कई बार लोग बच्चे पूछते हैं जो प्रिपेयर कर रहे हैं, जो शुरू किए हैं। देखिए, जब भी कोई प्रिपेयर करता है ना, सबसे पहले उनके पड़ोसी को पता चलता है। <laughs> सच्चाई है कि नहीं बताइए। वो खास करके अगर किसी ने गलती से यूपीएससी उठा लिया कि मैं यूपीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहा हूँ, या फिर सिविल सर्विसेज के लिए प्रिपेयर कर रहा हूँ, या फिर आईएएस के लिए प्रिपेयर कर रहा हूँ, है ना। लोग तो स्टेट सिविल सर्विसेज को सेकेंड ग्रेड मानते हैं, है कि नहीं? बट मैं ऐसा नहीं मानता, ठीक है। मैं मानता हूँ कि भाई स्टेट पीसीएस भी अपने जगह पे काफी अच्छा है। अगर किसी ने गलती से बोला कि मैं आईएएस के लिए पढ़ रहा हूँ या सिविल सर्विसेज के लिए, यूपीएससी के लिए पढ़ रहा हूँ, सबसे पहले हाँ तेरा हो जाएगा क्या, हाँ देखिए शकल देखिए अपनी, हाँ, क्या पढ़ता था यार, ये क्या पढ़ता था, क्लास में तो अच्छा करता नहीं था, आज बोला मैं आईएएस बनूं, कलेक्टर बनूँगा। आईएएस की मतलब सिविल सर्विसेज के लिए अगर कोई पढ़ता है ना, तो उसमें चालीस प्रकार के जो जॉब्स है उन सबको तो हटा दो, एक ही आईएएस मिल गया और उसके बाद वो कलेक्टर भी बन गया। कलेक्टर बनने में भी काफी टाइम लगता है, आप लोगों को पता ही है, उसके बारे में मैं नहीं बोल रहा हूँ। सीधा कलेक्टर, भाई ये कलेक्टर बनेगा, देखो ये कलेक्टर बनेगा, ये कलेक्टर बनेगा, ठीक है। <laughs> पढ़ना लिखना तो आता नहीं है। इस तरह से कमेंट्स मिलने शुरू होते हैं, है कि नहीं। तो ऐसे ही कुछ जब हम पढ़ लेते हैं कुछ साल, तो जो बच्चे नया शुरू करते हैं वो पूछते हैं कि भैया, या भैया कहाँ से पढ़ रहे हो आप, भैया आप कहाँ पे coaching लिया था क्या, वगैरह वगैरह। तो इसी को एक छोटा सा क्रिस्प मैं अपने अनुभव से, एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, ना ही किसी टॉपर के बारे में बोल रहा हूँ, ना ही किसी ने कुछ कह दिया, ठीक है। मैं सिर्फ और सिर्फ अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, ठीक है। <coughs> तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले क्या होता है ना, mode of preparation तीन तरह का होता है। आप तीन तरह से प्रिपेयर कर सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं अपनी, ठीक है। सबसे पहला जो आता है उसमें आता है coaching, है कि नहीं, काफी फेमस है, सब लोग बोल रहे हैं, ठीक है। यूट्यूब वगैरह पे तो भरमार है, एक है coaching, ठीक है। Reputed institute specially design for civil services या यूपीएससी, इसका जो एक गढ़ है ना वो दिल्ली है। और दिल्ली में भी प्रॉपरली राजेंद्र नगर, मुखर्जी नगर, करोल बाग, उस तरफ के एरिया में है ना, वो गढ़ है। मुखर्जी नगर खास करके या राजेंद्र नगर खास करके गढ़ है, ठीक है ना। और दूसरा है कोई भी आजकल तो हर एक इंस्टीट्यूट या coaching इंस्टीट्यूट जो दिल्ली में है वो भारत में अलग-अलग मेट्रो सिटीज में या बड़े-बड़े सिटीज में है। लाइक प्रयागराज है, भुवनेश्वर है, हैदराबाद है, बेंगलुरु है, मुंबई है, वगैरह वगैरह, है कि नहीं। तो आप वहाँ पे जाके कर लीजिए, ठीक है। और इसके के बारे में भी बताऊंगा आगे, ठीक है। और दूसरा है self preparation, खुद से पढ़ना है आपको, ठीक है, खुद से पढ़ना है। जो स्टडी मटेरियल अवेलेबल है मार्केट में, यूट्यूब वगैरह, मतलब, मतलब इंटरनेट पे, offline मार्केट में जो स्टडी मटेरियल, स्टैटिक वगैरह जो भी मटेरियल्स आपको चाहिए, आपने सब एकजुट किया, बैठे, बोले कि भाई मैं <coughs> खुद से पढ़ूंगा, है ना। एक तरह एक मोड ये हो गया। थर्ड मोड आता है जो कि दोनों को कंबाइंड करता है, मतलब coaching को नहीं, self study हो रही है विद सम गाइडेंस, है कि नहीं। किसी इंस्टीट्यूट में है कोई एक सीनियर, जैसे, जैसे मैं हूँ, ठीक है, मैंने कुछ साल preparation किया हुआ है, अभी भी पढ़ रहा हूँ मैं, कुछ साल मैंने preparation किया हुआ है, मुझे थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है how to do prepare, okay. तो मैंने किसी को बोल गाइड कर दिया, है कि नहीं। तो वैसे ही कोई एक अच्छा प्रोफेसर मिल गया आपको किसी सब्जेक्ट का, कोई एक प्रीवियस, कोई एक सिविल सर्वेंट मिल गया आपको, रिटायर्ड हो या फिर इन सर्विस में है, कोई अभी अभी हाल ही में क्रैक किया है वो मिल गया, कोई coaching इंस्टीट्यूट का एक अच्छा आदमी है उसने बोला चलो मैं आपको हेल्प कर दूंगा, तो दोनों को मिल गया, गाइडेंस भी मिल रहा है और खुद से पढ़ रहा है, coaching नहीं जा रहा है। ये तीन mode preparation के होते हैं बेसिकली, और चौथा मोड होता ही नहीं है, है कि नहीं। तो इन दोनों में सब में कुछ बेनिफिट्स हैं, कुछ ड्रॉबैक्स हैं, है कि नहीं। तो सब में होता है। तो चलिए देखते हैं किसमें क्या बेनिफिट्स हैं और क्या ड्रॉबैक्स हैं। मैं बताऊंगा कि इसको क्या मतलब क्यों मैं बता रहा हूं, है कि नहीं। सबसे पहले अगर हम बेनिफिट्स की बात करें, अगर हम coaching इंडस्ट्री की बात आ जाए, coaching तो भरे पड़े यार, आजकल coaching से ज्यादा टीचर फेमस है, है कि नहीं। मैं किसी का नाम नहीं कोट करूंगा, यूट्यूब में अगर आप एक बार सर्च कर ले तो उसमें शायद एन नंबर ऑफ टीचर्स का नाम आएगा और एन नंबर ऑफ, मतलब they are brand, okay, they are brands, okay. तो उनको देख के भी बच्चे coaching ज्वाइन कर लेते हैं और फिर प्रॉब्लम हो जाता है। क्या होता है देखिए, कोई भी टीचर है वो एक सब्जेक्ट में स्पेशलाइज्ड है, ठीक है। हम क्या हैं, मैं अभी <coughs> मैं टीचर नहीं हूं, मैं एक एस्पिरेंट हूं जिसके पास थोड़े से अनुभव है और मैं उसको आपके साथ शेयर कर रहा हूं। एक एस्पिरेंट हर सब्जेक्ट के बारे में पढ़ता है, पर एक टीचर एक सब्जेक्ट में उन्होंने स्पेशलाइज्ड किया हुआ है, है कि नहीं। अगर अभी आप देखिए, एक एस्पिरेंट हर चीज के बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज रखता है जो इसने preparation किया हुआ है, पर एक टीचर वो एक सब्जेक्ट में स्पेशलाइज्ड होता है, ठीक है। तो वो एक तो अब उससे इन्फ्लुएंस हम लोग हो जाते हैं, और दूसरी बात क्या होती है, जिस टीचर को देख के हम इंस्टीट्यूट ज्वाइन करते हैं, एक्स वाई जेड कोई भी हो, वो टीचर हमें पढ़ाता नहीं है जिसको हमने जो देखा था कि भाई ये टीचर हमको हेल्प कर सकता है, इससे हम लोग पढ़ेंगे तो हो सकता है कि हमें सक्सेस मिले, बट वो होता नहीं है, है कि नहीं? तो coaching इंडस्ट्री में ये प्रॉब्लम होता है। बट इसके बेनिफिट्स भी हैं, ऐसा नहीं कि सारे डीमेरिट्स ही डीमेरिट्स हैं, बेनिफिट्स हैं। सबसे पहली बात है प्रॉपर गाइडेंस मिलती है भाई वहाँ पे। वहाँ पे आपको हर सब्जेक्ट के टीचर मिलेंगे, वो हाथ पकड़ के आपको चलाना सिखाएँगे, जब दसवीं का एग्जाम होता है ना वैसे ही, है कि नहीं? और materials, materials and plenty plethora of materials वहाँ पे अवेलेबल है, आप जितना पढ़ना चाहें, है कि नहीं? और उसमें वहाँ पे बंदा ना कंफ्यूज कम होता है, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, कौन सा टेस्ट सीरीज देना है क्या नहीं देना है, वो हर चीज की गाइडेंस करने के लिए आपके पास एक कोच होता है, है कि नहीं? उसके बाद एक डिसिप्लिन मेंटेन होती है, हम छह बजे उठेंगे तो छह बजे ही उठेंगे, उसके बाद ये पढ़ेंगे, ये क्लास जाएँगे, ये करेंगे, everything is sharply properly planned और चैनलाइज्ड, है कि नहीं? डिसिप्लिन मेंटेन होता है। और स्टडी जो है ना वो टारगेट ओरिएंटेड होता है। सपोज आपने प्री हिस्ट्री पढ़ ली, एंशिएंट हिस्ट्री का प्री एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ लिया, उसके टेस्ट होंगे। फिर अगला जो टॉपिक होगा, सपोज लेटर एंशिएंट इंडिया में हिस्ट्री की आपकी टेस्ट हुई, उसमें पीछे का और प्रेजेंट का दोनों का मिला कर दे देंगे, तो आपका रिवीजन भी होता रहेगा और आगे भी आप बढ़ते रहेंगे, है कि नहीं? तो टारगेट ओरिएंटेड स्टडी होती है और एटमॉस्फेयर मिलता है आपको, सारे बच्चे एक ही एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो आपको एक कॉम्पिटिटिव एटमॉस्फेयर मिलता है कि भाई इसने ये पढ़ ली, उसने वो पढ़ ली, अच्छा तो एक आपको हेल्प भी मिलता है कि भाई ये कैसे पढ़ ली, कहाँ से पढ़ ली, ये टॉपिक मुझे नहीं मिल रहा है, वगैरह वगैरह। आपको एक एटमॉस्फेयर मिलता है, समझ रहे हैं ना? और एक रियल टाइम टेस्ट होता है, वहाँ पे जब एग्जाम होगा ना, आपको लगेगा कि हाँ भाई मैं सच में यूपीएससी के सेंटर में बैठा हुआ हूँ, एग्जामिनेशन सेंटर में। तो वो प्रेशर, वो वो जो एग्जाम प्रेशर है वो आपको फील होगा, ठीक है। और फ्रेंड्स बहुत सारे बनेंगे आपको, वैसे गप्पे मारने के लिए, टहलने के लिए नहीं, या फिर क्या बोलते हैं गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला नहीं, फ्रेंड्स मिलते हैं, डिस्कस करते हैं। सपोज आपका जो ऑप्शनल है वो एंथ्रोपोलॉजी है या फिर सोशियोलॉजी है या फिर मैथ्स है, कोई भी सब्जेक्ट है, तो आपको वैसा एक दोस्त मिल जाएगा, आप उसके साथ डिस्कस करोगे, भाई मैंने ना, सपोज मैं एंथ्रोपोलॉजी को ले एंथ्रोपोलॉजी को लेके चलता हूँ, सपोज आप बोलोगे भाई मैंने ना सोशल एंथ्रोपोलॉजी खत्म कर ली, तेरा क्या चल रहा है, मैंने इस बुक से पढ़ी, ये बुक ऐसा ठीक ठाक है, तेरा क्या है। तो <clears throat> एक डिस्कशन होता है, करंट अफेयर डिस्कशन वगैरह वगैरह, तो आपको वो मिलता है वहाँ पे। तो ओवरऑल काफी अच्छी चीजें coaching में आपको मिलती है, ठीक है। अब वहीं पे आपका सेल्फ preparation की बात करें, इसके बेनिफिट्स क्या है भाई, ये तो कुछ भी नहीं मिलेगा, मिलेगा। सबसे पहली बात है आपको बहुत सारा टाइम मिलेगा, आप खुद से पढ़ सकते हो। coaching में क्या है ना, आप सुबह से शाम तक coaching पढ़े, उसके बाद self study के लिए टाइम वहाँ बचता ही नहीं है, फिर आपको 18 घंटे बैठ के पढ़ना पड़ेगा, एग्जॉस्ट हो जाओगे।
है कि नहीं? जो रियल बात बता रहा हूं मैं, ऐसा नहीं किसी coaching इंडस्ट्री की बुराई कर रहा हूं या कुछ भी, है कि नहीं? तो आपको उसमें बहुत सारा टाइम मिलता है self study के लिए, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है, आप हम लोग क्या करते हैं ना, coaching में जब करते हैं तो फंस जाते हैं। क्या फंस जाते हैं, हम उतने ही टेस्ट दे पाते हैं जितने टेस्ट हमें दिया जाता है, बट यहाँ पे एन नंबर ऑफ टेस्ट आप दे सकते हैं और यहाँ पे कोई बर्डन नहीं है। coaching में क्या है ना, उसमें आपको खाना भी खुद से बनाना पड़ेगा, कपड़े भी खुद से धोने पड़ेंगे, सारा अपना काम खुद करना पड़ेगा। दूसरी चीज है कि बाकी बर्डन भी रहता है, यार इतना पैसा इन्वेस्ट हुआ है, ये हुआ है, वो हुआ है, क्या होगा क्या नहीं, हाँ घर वाले क्या बोलेंगे, पापा ने उधार ली है, ये की है, वो, बहुत सारे प्रेशर्स बर्डन्स रहते हैं, समझ रहे हैं? तो इसमें क्या है, coaching में क्या है, वो लोग तो कोर्स अपने टारगेट ओरिएंटेड ही पढ़ाते हैं, ठीक है, बट आपका कोर्स खत्म हुआ कि नहीं वो कैसे होगा? उनके हिसाब से तो कोर्स खत्म हो गया, अगर आपका नहीं हुआ तो अगले साल आइए, है कि नहीं, फिर से फीस जमा करिए, बट आपके हिसाब से भी कोर्स खत्म होना चाहिए, जो कि सेल्फ preparation में हो सकता है। आप सबको ठग सकते हो, खुद को नहीं ठगना चाहिए, है कि नहीं? और कैन सेट टारगेट, वहां पे क्या है, अगर आपको दो चैप्टर आता है तो आप coaching वाले को नहीं कह सकते मुझे ये आता है आप आगे बढ़ जाओ, या फिर आपको अगर कोई चैप्टर नहीं आता आप ये नहीं कह सकते कि मुझे, मुझे नहीं आता, मुझे मतलब वो मैं नहीं पढ़ूंगा, है कि नहीं? तो आप उसमें कर सकते हो self study में, और अपना खुद का नोट बनाओ, बढ़िया से बना सकते हैं, ठीक है। <coughs> online प्लस self study में क्या होता है, इसमें सब कुछ होता है तो दोनों में मिलके होता है। Can get guidance, materiality, less confusion, discipline, target achieved, सब कुछ हो सकता है, है कि नहीं? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हमने देखा बेनिफिट्स के बारे में या मेरिट के बारे में। अगर डीमेरिट की बात करें, भाई डीमेरिट क्या है, सब कुछ अगर मेरिट ही मेरिट है, कुछ तो डीमेरिट होगा, हाँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं coaching की। coaching सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है हम लोगों के लिए, मुझे लगता है ज्यादातर बच्चों के लिए जिसके पास पैसे कम है या नहीं है, एक्सपेंसिव है भाई coaching. दिल्ली में जाके पढ़ना, एक साल का coaching का फीस एक से डेढ़ लाख रुपए है। आप रहोगे अगर मंथली मिनिमम पांच हजार रुपए तो आपको खर्चा आएगा ही मिनिमम, वहां पे तो पांच हजार रुपए घर का भाड़ा ही हो जाएगा। अगर मैं फिर भी मानता हूं तो भी डेढ़ लाख रुपए आपके आ जाएंगे, है कि नहीं? फिर उसके मतलब इट्स वेरी एक्सपेंसिव, है कि नहीं? और टाइम कंज्यूम्स अ लॉट। आप सुबह उठोगे, coaching जाओगे, ये क्लास वो क्लास वो, अगर दो तीन, अगर दो घंटा एक क्लास का हुआ, अगर दिन में चार क्लास हुआ, आठ घंटे वहीं पे चले गए, एडजस्ट होके आप डबल रेस्ट करोगे, खुद से आप self study कब करोगे, टाइम कंज्यूम बहुत करता है, ठीक है। self study के लिए टाइम मिलता ही नहीं है। बर्डन अब अलग से बहुत ज्यादा बर्डन होता है यार। मैंने लिया हुआ एक साल, तो मैंने एक साल लिया हुआ है, ठीक है।
बहुत बर्डन होता है। एक तो घर वालों की कॉल आई कि भाई पैसे इतने जा रहे हैं, पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा है, कहाँ घूम रहा है, चाय पीने टपरी पे गए होगे, नीचे गए होगे ना तो भी बोलेंगे यार ऐसा है वैसा है, पैसे है, वो ये नहीं है वो नहीं है, कितना साल लगेगा, नौकरी कर लो। मैं मेडिकल बैकग्राउंड से हूँ, मुझे बोल रहे थे प्रैक्टिस कर ले, कहीं प्राइवेट नौकरी कर ले, पार्ट टाइम कर ले, कुछ कर ले, ये कर ले वो कर ले, ये सब चीज़ चलता रहता है। अंत में मैंने एक छोटा पार्ट टाइम हॉस्पिटल में ज्वाइन ही कर लिया था, है कि नहीं। तो बहुत ज़्यादा बर्डन आता है इसमें, है कि नहीं। फाइनेंशियल बर्डन आता है, दोस्तों के बर्डन आते हैं यार, कोई बड़े अपोलो ज्वाइन कर लेता है, कोई कुछ ज्वाइन कर लिया, कोई ये ज्वाइन कर लिया, किसी ने पीजी कर ली, मैं यूजी की बात कर रहा था, किसी ने पीजी कर ली, किसी को ऑर्थोपेडिक्स मिल गया, किसी को कोई न्यूरोलॉजी में कर रहा है वगैरह वगैरह। मेडिकल की बात करूँ या फिर आप दूसरे भी देखें तो होता है, preparation वाले हमेशा फंस जाते हैं। मेडिकल preparation भी मेरे साथ यही हुआ था, मेरे दोस्त ग्रेजुएट हो गए, मैं मेडिकल प्रिपेयर करता रह गया, मैं दो साल preparation की मैंने वहाँ पे, है कि नहीं। तो हर चीज़ की बर्डन रहती है, है कि नहीं। फिर उसके बाद डिस्ट्रैक्टेड, coaching में क्या है, coaching में वैसे पढ़ाई में आपको टारगेट ओरिएंटेड है, आप डिस्ट्रैक्ट नहीं होंगे, बट बर्डन की वजह से आप डिस्ट्रैक्ट हो गए, है कि नहीं। प्रेशर बहुत आता है यार, ये नोट्स बनाओ, वो बनाओ, ये पढ़ लो, वो पढ़ लो। एक टाइम पे एक सब्जेक्ट तो वहां पे खत्म करेंगे नहीं कि भैया हम पहले हिस्ट्री खत्म कर देंगे फिर इकोनॉमी खत्म करेंगे, ऐसा तो नहीं है। एक क्लास हिस्ट्री की चलेगी, दूसरी क्लास उसकी चलेगी, तीसरी क्लास उसकी चलेगी, तो आप एकदम खत्म, है कि नहीं। प्रेशर बहुत रहेगा, है कि नहीं। और ऊपर से परिवार से अलग होने का अलग ही प्रॉब्लम है यार, वो इमोशनल वो अलग चीज है, है कि नहीं। तो ये coaching के डीमेरिट्स है। self study में बहुत सारे डीमेरिट्स हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ coaching में ही डीमेरिट है, self study में भी डीमेरिट है। सबसे पहली बात ये कंफ्यूजन है, कहाँ से पढ़े, क्या पढ़े, कितना पढ़े, कितना ना पढ़े, कंफ्यूजन कंफ्यूजन रहता है। इनडिसिप्लिन, बंदा उस coaching में डिसिप्लिन रहता है, सुबह इतने बजे उठना है तो उठना है, ये टाइम में वो करना है तो करना है, इसमें वैसा नहीं है हाँ पूरा टाइम तो पढ़ाई है, दिन भर पढ़ाई यार कर लेंगे, इनडिसिप्लिन हो जाता है बंदा। और इसमें कोई प्रेशर नहीं होता, वहां पे प्रेशर बहुत होता है, इतना प्रेशर कि खत्म। यहाँ पे कोई प्रेशर नहीं है, कुछ ना, ठीक है यार ठीक है पढ़ लेंगे कर लेंगे, वो वैसा वाला एटीट्यूड आ जाता है। ये भी गलत है, है कि नहीं। और टाइम वेस्ट बहुत होता है। दिन में अगर सुबह आप टॉपिक उठाते हैं ना हम लोग, कई बार मेरे साथ भी होता है, तो सुबह टॉपिक उठाते हैं, हाँ यार ठीक है यार दोपहर को पढ़ लेंगे चलो, इस तरह से आती है। ओवर थिंकिंग होता है इसमें, ओवर थिंकिंग ना वो वाली होती है self study, हाँ मैं ये कर लूंगा वो कर लूंगा, मैं कलेक्टर बन जाऊंगा, मैं ये कर लूंगा वो कर, वैसा वाला ओवर थिंकिंग होता है। डिस्ट्रैक्टेड, एक वीडियो आपने निकाला, सपोज एक कोई टॉपिक देखने के लिए आपने वीडियो निकाला, उसके नीचे दस वीडियो पच्चीस वीडियो चले जाएंगे, पता ही नहीं चलेगा, टाइम खत्म, ठीक है। और इसमें टारगेट ओरिएंटेशन नहीं हो पाता है, कितना भी कोशिश कर लो, ये एक दिक्कत है। जिसने कर ली उसने तो भाई जंग जीत लिया, बट ये 99% बच्चों के साथ टारगेट फिनिश नहीं होता। पहले दिन अगर जोश में आके बैठ के पूरा पेन कॉपी लेके सबको रैंथ लेंगे कि भाई इस मैं दस दिन में पॉलिटी खत्म कर लूंगा, बीस दिन में, मैंने भी किया हुआ है, बट वो होता ही नहीं है।
ठीक है। और मॉनिटरिंग नहीं होती, इसमें कोई मेंटोर नहीं होता आपका, तो इसलिए डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। जब तक बैल के नाक नकेल कस के रस्सी पकड़ो तब तक वो सही डायरेक्शन में जाता है। बैल को बोलता है क्या क्या यार मैं मुझे बाँध रखा है, मेरा ये नहीं वो नहीं है, मुझे पीट रहा है, बट उसको ये नहीं पता वो सही कर रहा है, है कि नहीं। यहाँ पे नकेल ही नहीं है तो आप कहीं भी जा सकते हो, सांड हो आप, है कि नहीं। self study सांड है, है कि नहीं। यहाँ पे बैल है जो कि हल करता है, तो अच्छी बात है, प्रोडक्टिविटी है coaching में। और इसमें आप सांड हो, आपकी मन मर्जी है, कोई देखने वाला ये नहीं है, कोई रोक टोक कर कुछ नहीं है यहाँ पर, है कि नहीं। और फिर एक तीसरा आता है जिसको online प्लस self study कहते हैं। <coughs> online हो offline हो कुछ भी हो, कोई आपके पास एक गाइडेंस है। इसमें टाइमिंग इशू होता है, ठीक है, इसमें टाइमिंग की इशू होती है। आप यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पढ़ रहे हो, बट कंपेरेटिवली कम होता है, काफी अच्छा होता है, है कि नहीं। ज्यादातर अच्छा होता है, बट टाइमिंग की इशू उसमें होती है, है कि नहीं। फिर इनडिसिप्लिन, हाँ ठीक है बाद में कर लेंगे, बाद में देख लेंगे, वो वाला चीज तो रहता है, क्योंकि आपके पास कोई नकल कसने वाला नहीं है। डिस्ट्रैक्शन यहाँ भी होता है, लैक ऑफ गाइडेंस, गाइडेंस होता है बट इतना नहीं होता, मारपीट के आपसे कोई कराने वाला नहीं है coaching की तरह। और इसमें लैक ऑफ प्रैक्टिस होती है, आप इतना खुद से कर रहे हो ना, इसलिए खुद से जो दिमाग को अच्छा नहीं लगता ना वो उसको नहीं करता, ठीक है, उसको टफ लगता है। <coughs> आप देखना, आप कुछ बच्चे होंगे, कुछ लोग होंगे, वो एक एक किताब पढ़ लेंगे पर दस क्वेश्चन नहीं कर पाएँगे। क्यों? क्योंकि टफ चीजें दिमाग को अच्छा नहीं लगता। आप देखो, आप किताब पढ़ोगे आपको नींद आएगी, जैसे ही आप कोई वीडियो देखने लगोगे, मोबाइल पकड़ोगे या फिर रील स्क्रॉल करोगे, आपका नींद खत्म। क्यों? दिमाग को अच्छा लग रहा है, डोपामिन रिलीज हो रहा है वहां पे, उसको अच्छा लग रहा है, एंडोमॉर्फिन्स आ रहे हैं, तो वो देखता रहता है। बट जैसे ही आप पढ़ने जाओगे बोरिंग लगता है, यार क्या यार कर रहा है यार, सो जाओ, खत्म कर दो, है कि नहीं। तो वो चीज होती है, कॉम्पिटिटिवनेस नहीं होता, आपके पास कोई माहौल नहीं होता जिसके लिए आपका क्या है, आप उतने कॉम्पिटिटिव नहीं रहते, है कि नहीं। इस तरह से कई एन नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स आती है, है कि नहीं। सो, इसका कंक्लूजन क्या निकलता है, देखिए मैं ये नहीं कहता कि आप coaching कर लीजिए, मैं ये भी नहीं कहता आप self study कर लीजिए, क्योंकि हर एक इंडिविजुअल अलग होता है। अगर आप एक सेल्फ डिसिप्लिन इंसान हैं, आपको लगता है, ऑनेस्ट रहिए दोस्तों, इसमें फ्रेंड्स क्या है, खुद को धोखा दोगे तो कुछ नहीं हो पाएगा। अगर आप एक डिसिप्लिन्ड हैं, टारगेट ओरिएंटेड हैं, नेचुरली बाय कैरेक्टर, देन आप self study को ऑप्ट करिए। और अगर आप नकल कसने वाले घोड़े हो, अगर अगर नकल नहीं कसा गया तो आप सांड बन जाओगे, वैसे अगर हो आप, आप coaching ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। और यहाँ पे फाइनेंशियल की बात आ जाती है, अगर आपके पास पैसे नहीं है तो क्या करेंगे। तो अगर आपके पैसे नहीं है देन आप तीसरा ऑप्शन चूज करिए, आप कोई भी एक इंस्टीट्यूट को उठा लीजिए जो फ्री ऑफ coaching भी आजकल बहुत चल रहे हैं, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, आप अगर यूट्यूब या फिर गूगल करेंगे आपको पता चल ही जाएगा, है कि नहीं।
उनके साथ तालमेल रख के चलिए। ये क्लास करनी है, आ रही है तो उस समय करना ही है। अगर उस समय नहीं कर पा रहे हैं, काम कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, बट उस दिन तो खत्म करना ही है, उसको पेंडिंग नहीं रखना है। और जो वो लोग असाइनमेंट देते हैं उसको करना ही करना है, साथ में अपना प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है। Every individual is different, every individual have their own sort, every one has their own taste, when way of preparation, everything. So मैं ये सजेस्ट नहीं करूंगा, बट हाँ मैंने एक इंपॉर्टेंट बात कही, अगर आप एक सेल्फ डिसिप्लिन्ड इंसान हैं बाय कैरेक्टर, देन आप self study को चूज कर सकते हैं, क्योंकि कोई कमी नहीं है, ना मटेरियल की कमी है ना कुछ की कमी है, है कि नहीं। इंटरनेट एक ओशियन है सोर्सेस का, plethora of sources is there, okay. But अगर आप एक इनडिसिप्लिन पर्सन है, उठाने के, उठाने के बिना नहीं उठते किसी के, ठीक है, आप, आप टारगेट फुलफिल नहीं कर पाते अपना, अगर आप बहुत ही ज्यादा इनडिसिप्लिन है तो आप एक coaching ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप coaching नहीं ज्वाइन कर सकते due to some problem like family हो, फाइनेंस हो, कुछ भी हो, देन आप थर्ड ऑप्शन चूज करिए और उसमें डिसिप्लिन रहिए, है कि नहीं। तो तीनों मैंने बताया। कुछ लोग कहते हैं कि coaching बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बिना तो कुछ होता ही नहीं है, वो गलत है, है कि नहीं। कई सारे लोग हैं विदाउट coaching उन्होंने झंडे गाड़े हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने एक फोटो दे रखा था, फोटो दे रखा है अनन्या सिंह का, वो आईएएस बनी है बिना coaching के। सार्थक अग्रवाल है, ये मैं नीचे दे रखा है जो है वो आरती शुक्ला जी हैं, डॉक्टर हैं, उन्होंने <coughs> अपने इंटरव्यू में बताया है, मैंने इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया, काफ़ी रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट उन्होंने ज्वाइन किया, बट कुछ ही दिनों में उनको पता चला कि ये वर्दी नहीं है उनके लिए, उनके लिए वर्दी नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ किसी के लिए नहीं है, उनके लिए नहीं है। उनको लगा this is the wasting of time, it's better to self study. उन्होंने self study किया और उन्होंने क्रैक भी किया काफ़ी अच्छे रैंक से, है कि नहीं। तो coaching के साथ कई लोग हैं जो बोलते हैं कि ज़रूरी है, जैसे कि ऐसा नहीं कि coaching से भी काफ़ी लोग निकलते हैं, अच्छे निकले। अनुदीप जी हैं रैंक वन उन्होंने निकले, अक्षर जैन जी हैं, उन्होंने काफ़ी coaching इंस्टीट्यूट में अपना लेक्चर दिया हुआ है, है कि नहीं। आफ्टर ऑल मैं एक चीज़ और कहूँगा, coaching को ग्लोरीफाई किया जाता है बिकॉज इट्स एन इंडस्ट्री, ठीक है, ये एक इंडस्ट्री है, इसके लिए उसको ग्लोरीफाई किया जाता है। ये एक बहुत बड़ा इंडस्ट्री है, हजारों करोड़ों की इंडस्ट्री है, इसको बहुत ज़्यादा ग्लोरीफाई किया जाता है, ठीक है, बट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। और टॉपर्स, अगर आप, आप एक बार टॉपर बन गए ना, जो भी बच्चा मुझे सुन रहा है, जो भी, जो भी मुझे सुन रहा है एस्पिरेंट, अगर एक बार आपने एग्जाम क्लियर कर लिया और एक अच्छे रैंक से क्लियर कर लिया, आप देखिएगा एन नंबर ऑफ इंस्टीट्यूट्स आपको अप्रोच करेंगे आके मेरे यहाँ बोल दो, आके आप इतना बोल दो मेरे यहाँ टेस्ट सीरीज दे रहे थे, आप इतना बोल दो मेरे यहाँ मॉक दे रहे थे, मेरा मटेरियल यूज किया था, कुछ भी बोल दो। आजकल जब online आप कोई मटेरियल डाउनलोड करते हो तो वहां पे आपके डिटेल्स मांगता है, तो आपके पास ऑलरेडी उनके पास डिटेल्स है। और हम लोग क्या करते हैं, अलग-अलग इंस्टीट्यूट के साइट से यूज करते हैं फॉर डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल। किसी का मंथली मैगजीन अच्छा है, किसी का स्टैटिक अच्छा है, किसी का कुछ अच्छा है, तो हम लोग यूज करते हैं। और टेस्ट सीरीज जब हम लोग देते हैं तो कई सारे इंस्टीट्यूट में देते हैं, हमारा डिटेल सबके पास तो होता ही है, है कि नहीं? तो टॉपर्स की बात पे बहुत ज्यादा आप खास करके coaching के बारे में आप देखना, एक एक टॉपर कई कई इंस्टीट्यूट में जाके बोलते हैं मैंने यहाँ किया, वो किया, इस सर ने हेल्प किया। तो don't do believe it. I am not saying that everyone is fake, but faking is in zenith. Okay, so take care. उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा और अच्छा भी लगा होगा और कुछ इंफॉर्मेटिव चीज मैंने बताया होगा। ठीक है, thank you very much. Subscribe my channel. My name is doctor Subrat. Subscribe my channel Learner IAS. You will get benefited in many ways. Okay, thank you very much. Take care.